हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपना यूट्व चैनल एस्टेगल पॉइंट में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फिजिक्स के चप्टर ऑप्टिक्स परकासी की से काफी इंपोर्टेंट प्रसन लेकर आये हैं जो की आने वाले बिहार वोर्ड इंटर्मेडियर एक जाउम 2022 के लिए काफी इंपोर्टेंट है इसलिए फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक देखिएगा आज जो क्वेस्टन बताने वाले हैं वह सलेक्टेड प्वेस्टन हैं जो की साथ से आठ वार पूछा जा चुका है तो फ्रेंड्स वीडियो को एन तक देखिए तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को करते हैं स्टार्ट क्वेस्टन नमर वन कह रहा है किस कारण से पॉनी के अंदर अवस्तित हवा का बुलबुला चमकता नजराता है इसका कुरेक्ट आंसर ऑप्सन नमर सी पून आंत्रीक प्रावर्तन के कारण पॉनी के अंदर अवस्तित नमरे दूरी का परकास वर्स दूरी का मात्रक है question3 question3 कह रहा है परकास की किरण जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गवन करती है तो निम्न मैं से नहीं बदलता है आविरती 3 का correct answer option number A आविर्ती Most important question है आपके exam के लिए Question number 4 Question number 4 कहा रहा है तलाब की तली कुछ उपर उठी हुई परतित होती है इसका कारण है परकास का अबबरतन 4 का correct answer option number C परकास का अबबरतन के कारण तलाब की तली कुछ उपर उठी हुई परतित होती है Question number 5 Q5 कह रहा है स्वस्ट ब्यक्ति के लिए अस्पस डिरिस्टी की अलपतम डूरी होती है स्वस्ट ब्यक्ति के लिए अस्पस डिरिस्टी की अलपतम डूरी 25 cm होता है इसलिए 5 का correct answer option number A 25 cm सोस्त व्यक्ति के लिए स्पस्ट डिरिश्टी की अधिक्तम दूरी की बात करें तो अनंत होता है इसलिए 5 का क्रेक्ट आउंसर आफ्शन नमर ये 25 cm है अल्पतम दूरी 25 cm क्वेस्टन नमर 6 का राय सरल सुख्मदर्शी की आवर्धन छमता होती है आवर्धन छमता होती है 1 पलस D by F होता है इसलिए 6 का क्रेक्ट आउंसर आफ्शन नमर ये 1 पलस D by F क्वेस्टन नमर 7 कह रहा है एक सरल सुख्मदर्शी द्वारा बना परतिवीम होता है एक सरल सक्षमदर्सी द्वारा बना प्रतिवीम कालपणिक सिधा होता है इसलिए सेवन का क्रेक्ट आंसर ऑफशन नमर ए कालपणिक सिधा कॉस्चन नमर एट एक दिर्ख दिष्टी दोस वाले व्यक्ति के लिए आवस्यक होता है उत्तर लेन्स 8 का correct answer option number A उत्तर lens एक दिश्टी दोस वाले व्यक्ति के लिए आवस्यक है उत्तर lens Next question Next question कह रहा है जब सुख्मदर्सी की नली की लंबाई बढ़ाई जाती है तब उसकी आवर्दन चमता बढ़ती है जब सुख्मदर्सी की नली की लंबाई बढ़ाई जाती है तब उसकी आवर्दन चमता बढ़ती है Question number 10 Question number 10 एक उत्तर lens को पानी में दुबाया जाता है तब उसकी चमता घट जाती है 10 का correct answer option number B घट जाती है Question number 11 Question number 11 कह रहा है बैगनी रंग का बिचलन लाल रंग के बिचलन से अधीक होता है 11 का correct answer option number B अधीक होता है बैगनी रंग का बिचलन लाल रंग के बिचलन से अधीक होता है Question number 12 Question number 12 कह रहा है किस रंग का तरंग धरिये सबसे अधीक होता है किस रंग का तरंग धरिया सबसे अधिक होता है सबसे अधिक तरंग धरिया लाल रंग का होता है इसलिए 2L का correct answer option number यह लाल रंग किस रंग का तरंग धरिया सबसे अधिक होता है लाल रंग अगर कम तरंग धरिया की बात करें तो बैगनी रंग का तरंग दरियत सब से कम होता है question number 13 question number 13 कहा रहा है एक गोलिय दरपन की बख्र पिरिष्ट की तिरजिया 40 cm है इसकी focus दूरी होगी हम जाउनते हैं कि focus दूरी बड़ावर होता है r by 2 r यहां दिया हो है 40 बटा दो 20 cm निकलेगा 13 का correct answer option number d 20 cm 20 cm 13 का correct answer होगा question number 14 question number 14 का रहा है एक लेंज की छमता पी होती है एक लेंज की छमता पी होती है p equal to on by up 14 का correct answer option number a p equal to on by up question number 15 question number 15 का रहा है एक लेंज की छमता का SI मात रखा है एक लेंज की छमता का SI मात रख meter inverse होता है 15 का correct answer option number रहा है meter inverse meter inverse lens की छमता का SI मात रखा है most important question है आपके एक जाउम के लिए question number 16 question number 16 का रहा है 12-22 के लिए उप्यूक्त होती है बाइफोकल लेंस। 16 का correct answer auction number C bifocal Rudolph Less। Q17 कह रहा है काच के लिए किस रंका अबरतनांग अदिक होता है Q18 काU RT का य। निला रंका 17 का correct answer Mexico option number D निला रंक का अबरतनांग सबसे अदिक होता है Q18 कह रहा है Optical fibre किस सिध्याओंद पर कार्य करता है अप्टिकल फाइबर पूर्ण आंत्रिक प्रावर्तन के सिध्योंत प्रावर्तन करता है इसलिए 18 का correct answer option number D पूर्ण आंत्रिक प्रावर्तन आज जो question बता रहे हैं ये question 7-8 बार पूछा जा चुगा है question number 19 question number 19 कह रहा है question number 20 question number 21 question number 21 कह रहा है प्रकास के रंग का कारण है प्रकास के रंग का कारण तरंग धरिये एवं आविर्ती है 21 का correct answer option number ये तरंग धरिये एवं आविर्ती है question number 22 question number 22 कह रहा है अकास का रंग निला परतित होने के कारण है अकास का रंग नीला परतित होने का कारण परकिर्णन है अकास का रंग परकास के परकिर्णन के कारण नीला होता है इसलिए 22 का कोड़ेक्ट आउंसर ओफ्सन नमर C परकिर्णन Q23 कह रहा है कांच के पूर्ण प्रावर्तक पिरिज्म का कोन होता है 90 डिग्री Q23 का correct answer option number C 90 डिग्री Most important question है आपके exam के लिए Q24 कह रहा है तरंग धरिय का मौन बढ़ने से कांच के बर्दनाओं का मौन घड़ता है Q24 का correct answer option number B घड़ता है Q25 का correct answer option number B बास्तिविक और उल्टा होता है Q25 का correct answer option number B बास्तिविक और उल्टा Q26 कह रहा है जिस माधियम का बर्दनाओं अधिक होता है उसमें परकास का बेग कम हो जाता है Q27 का correct answer option number ये कम हो जाता है Q27 कह रहा है बस्तु से बड़ा आभासी परतिविम बनता है Q27 का correct answer option number B बस्तु से बड़ा आभासी परतिविम बनता है अभतल दरपन से Q28 एक उत्तल लेंस में बस्तु और इसके परतिविम के बीच नियूंतम दूरी होती है Q29 कह रहा है Q30 करा है किसी लेंस की फोकस दूरी निर्वर नहीं करती है Q31 का correct answer option निर्वर नहीं करती है बस्तु की दूरी पर Q31 कह रहा है Q31 का correct answer option निर्वर नहीं करती है Q32 का correct answer option निर्वर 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 नहीं करती है और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेर कीजिए थांक यू Q33 करती है Q34 करती है